हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to style your full stack React website with Axios. जी हाँ गाइस, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये कि ये जो वेबसाइट आपको दिखाई दे रहा है ये हमें थ्रू आउट दिस सीरीज जिसमें से पांच वीडियोस होंगे उसमें कंप्लीट करना है, ठीक है। एंड, uh, ये कंप्लीट इसमें CRUD ऑपरेशन होगा, मैंने कल की वीडियो में दिखाया था, बहुत ऑसम है। अभी फिलहाल हमारा वेबसाइट कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है एंड जो डेटा हमें चाहिए था वो हमने कल के वीडियो में देखा यूजिंग GET Method कैसे हम प्राप्त कर सकते हैं विथ Axios. तो बहुत इंपॉर्टेंट था कल का वीडियो, तो प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। एंड कुछ वो हमें डेटा अभी मेरे कंसोल पे, तो ये जो कंसोल का डेटा है मैं कैसे यहाँ पे इस तरीके से इतना ब्यूटीफुल तरीके से दिखा सकता हूँ वो आज हम इस वीडियो में करना है। क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आपका वेबसाइट दिखने में अच्छा नहीं है तो गाइस फिर कोई वहाँ पे आना पसंद नहीं करेगा। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने भी CSS, जितने भी यूजर इंटरफेसेस के पेजेस है सब आज हम क्रिएट करेंगे। एंड then कल के वीडियो में हम देखेंगे post, then delete and then update, मतलब तीन अलग-अलग वीडियो में, तो पांच वीडियो का टोटल ये पार्ट है हमारा। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप मिस नहीं कर सकते। Source code मैं बिल्कुल फ्री में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। And guys if you want my entire YouTube career का जितना भी Source code है सब कुछ सिर्फ ₹249 रुपीज़ में आप लोगों के लिए मैं ये शेयर कर रहा हूँ। एंड उसके बदले मैं टेन थाउजेंड टाइम्स रिटर्न आपको दे रहा हूँ मेरा सब कुछ। भाई मेरे आठ साल की जर्नी सिर्फ ₹249 रुपीज़ में तो मिलने वाली नहीं है, बट मैं चाहता हूँ कि आपकी भी हेल्प हो और मेरी भी कुछ सपोर्ट हेल्प हो जाए, है ना। तो गाइस इसलिए अगर आप चाहते हो तो प्लीज़ बाय कर लीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी, बदले में आपको भी बहुत कुछ मिलने वाला है। एंड आज की वीडियो का तो Source code फ्री है, डोंट वरी, उसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो देख लीजिएगा गाइस। आई मीन ऐसा हमें बनाना है, फिलहाल हमारा दिख कुछ ऐसा रहा है एंड डेटा हमें ऑलरेडी मिल चुका है। तो देखा जाए तो आज के दिन में हम complete H T M L C S S के साथ खेलने वाले हैं एंड थोड़ा बहुत जावास्क्रिप्ट एंड React का जो कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, लूप चलाना एंड ऑल, वो देखने वाले हैं। तो मैं गाइस ये चाहूँगा प्लीज़ आप वीडियो को पॉज कीजिए एंड आप खुद से ट्राई कीजिए कि वंस ये डेटा अगर आपको कंसोल पे मिल गया तो उसको आप इस तरीके का लुक कैसे दे सकते हो। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ? ये अब आपको खुद से करना है भाई, एटलीस्ट इतना तो करो। आई होप गाइस आप एटलीस्ट ट्राई किया आपने, तो देख लीजिए। तो ये कल का वीडियो था, प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। इंस्टेंस क्रिएट की हमने मेथड बनाया गेट पोस्ट एंड यहाँ पे हमने डेटा गेट कर रहे थे। तो सबसे पहली बात तो कभी भी आप ऐप के साथ खेलते हो, कभी भी ऐप में डायरेक्टली अपना पूरा काम मत ऐड करो, ठीक है। फर्स्ट रूल यही है कि जितना आप नीट एंड क्लीन रख सकते हो उतना रखिए। React is all about your component, कितना भी बनाओ ना कंपोनेंट, कोई मना थोड़ी कर रहा है। तो मैं क्या करूँगा, सोर्स फोल्डर पे मैं जाऊँगा, देन एक, अ, न्यू, अ, फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा कंपोनेंट्स। उसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा पोस्ट, अ, पोस्ट, लास्ट में एक एक्स्ट्रा एस ऐड कर दिया डॉट जे एस एक्स, ठीक है। अब, अ, ये जो पर्टिकुलर कोड है इसको मैं यहाँ से हटा के इसमें मैं रखूँगा पोस्ट डॉट जे एस एक्स में। सो उससे पहले let's go with export const. I know आप लोगों को थोड़ा सा छोटा लग रहा है बट डोंट वरी, अभी मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर दूंगा एंड मैंने ये ऐड कर दी इस तरीके से।
ये तो ऊपर जाएगा, ठीक है। एंड बाय द वे इसकी भी कोई मुझे नीड नहीं है। एंड या आई गेस या ठीक है, ये जो गेट पोस्ट है इसको मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, वो भी हो गया। एंड यूज इफेक्ट, एंड कोई भी पोस्ट या कोई भी कंपोनेंट आप क्रिएट करते हो, we need to return something, right? We need to return, so H one hello post page, ठीक है। मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, अब इसकी मुझे कोई नीड नहीं है। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेरा ये जो पोस्ट था उसको मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो हमने कुछ तो मिस्टेक ये कर दी कि <laughs> हमने एंटायर ऐप कंपोनेंट को ही उड़ा दिया यहाँ पे, तो मैं उसको ऐड कर देता हूँ। एंड एक मुझे नीड नहीं है, ठीक है ना, एवरीथिंग इज फाइन। इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, इसकी भी मुझे कोई नीड नहीं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं अगर यहाँ चलूँगा इस जगह पे, ऑल राइट, ओके ओवर हियर, तो guys hello post page and data आ गया। बट एटलीस्ट अब मेरा जो app dot J S X file है कितना नीट एंड क्लीन लग रहा है। एंड साथ ही साथ अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो ये भी मेरा अब अच्छा लग रहा है, है ना, दोनों अलग अलग सेपरेट हो गए, right. Do not repeat yourself या सेपरेशन जो भी हो, तो वो मेरा काम तो हो गया एटलीस्ट। अब ये जो मेरा पोस्ट है ना, मुझे सिर्फ पोस्ट नहीं चाहिए होगा, आई हैव वन एक्स्ट्रा, मैं आपको बताना चाहता हूँ सेक्शन ओवर हियर, क्योंकि मुझे उन सबको ना एकदम सेंटर में रखना है, ठीक है, इस तरीके से। एंड ये कॉमा ना, ये जो सेमी कॉलम आपको दिख रहा है वो आप हटा दीजिए, क्योंकि फिर वो अच्छा नहीं लगता। मैं आपको बताता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ। पहली बात तो ये जो, ये जो सेमी कॉलम एक्स्ट्रा ऐड हो जाता है एंड आप जो इग्नोर कर देते हो वो मत किया करो। एलिमेंट्स पे मैं जाऊँगा, head not body, we have this div section and या सी, ये जो मैं बोला देख रहे हो आप यहाँ पे ये कोड है। एंड देखो ये हेलो पेज एंड एक कॉमा, ये देखो ना यहाँ पे इस जगह पे एक सेमी कॉलम एक्स्ट्रा आ गया यहाँ पे, तो वो सेमी कॉलम वहाँ से आया हुआ है, समझे आप। तो इसको आप हटा दीजिए, ठीक है। मैं पोस्ट पे चलता हूँ। पोस्ट पे ऑलरेडी ये जो रेस्पॉन्स है, रेस्पॉन्स डॉट डेटा, मुझे डेटा तो आ गया। अब मुझे इसको लूप चला के वन बाय वन दिखाना है। अब हम डायरेक्टली दिखा तो नहीं सकते, मैं directly response dot data dot map use नहीं कर सकता, क्योंकि React में गाइस अगर आपको डेटा के साथ खेलना हो तो we need to always use an state. अब वो आप चाहे तो यूज रिड्यूसर यूज़ करो या तो चाहे तो जो भी आपके मन हो करो, बट फॉर आवर सेक ये ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है। तो डेटा नहीं, पोस्ट लिख देता हूँ मैं, पोस्ट है ना, set post and I guess guys दोनों का नाम सेम ना हो जाए। ये एक काम करता हूँ, डेटा ही कर देता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। Set data and D capital रख दीजिए and we need to go with the use state hook and हमें एरे मिल रहा होता है, एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट, तो एक एम्प्टी एरे आप रख दीजिए इनिशियल वैल्यू, ठीक है, दिस इज इट। तो ये जब आपको डेटा मिलता है तो सेट डेटा पे आइए एंड यहाँ पे ये जो आपका रेस्पॉन्स डॉट जो डेटा है वो ऐड कर दीजिए। अब एक चीज़ आप नोटिस करना, जब आप कंसोल पे आते हो, जब हमें डेटा मिलता है या डेटा मिल रहा है कोई <laughs> चलो कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें डेटा ऑलरेडी मिल रहा है, right. So let's go over here, return पे हम चलते हैं।
ठीक है, इस पर मैं हटा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो let's go with section and इसको मैंने सेक्शन पोस्ट करके कुछ तो भी नाम दिया हुआ है। So we have a section and then post. Don't worry, C S S अभी मैं इस पर अप्लाइड करूँगा, ठीक है। अब उसके अंदर मैं एक यू एल ले रहा हूँ। यू एल के अंदर मैं इस तरीके से अपना जो लूप है वो चलाऊंगा, क्योंकि रूल ये बोलते हैं कि जब भी आप मैप मेथड के थ्रू कुछ भी क्रिएट कर रहे हो तो आप अगर यू एल के अंदर रख के उसको सबको एक एल आई की मदद से वन बाय वन गेट करते तो बहुत ईजी हो जाता है, क्योंकि एल आई का काम ही है ना लिस्ट, वो सब सारे क्या एक लिस्ट ही तो है, राइट। सो यहाँ पे आपका वो जो data dot we have a map method, ठीक है, वन बाय वन दिखाना है एंड यार दिस इज इट। एंड जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो तो गाइस हमें चार आर्गूमेंट्स मिलता है, जिसमें से जो भी हो हम पहला वाला जो करंट एलिमेंट है वो ले रहे हैं, मतलब वन बाय वन एक एक डेटा हमें मिलेगा। अब ये जो एक एक डेटा हमें मिलेगा उनको वन बाय वन हमें दिखाना है, right. So let's go with return and इस तरीके से चलते हैं एंड यहाँ पे एल आई के साथ हम चलते हैं। तो जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो तो ये आपको की तो बोलेगा ही बोलेगा। तो आपका ये जो करंट एलिमेंट है डॉट, अब एक चीज़ हम ये देख लेते हैं कि जब हम इसका यूज़ कर रहे हैं तो हमें कुछ मिलता है एरे यहाँ पे, ऑलराइट, ठीक है। ये देखो हमें यूज़र आईडी, एक सेकेंड एक काम करते हैं, मुझे ये देखना है कि हाँ परफेक्ट सी देखो यूज़र आईडी अगर आप चाह रहे थे यूनिक हो, होगा बोल के, बट वो तो है नहीं, क्योंकि यूज़र आईडी इसका भी वन है इसका भी वन है, बट हाँ आईडी करके जो है इसका वन है इसका टू है। तो मैं एक काम कर सकता हूँ ना, so current element dot ID, और else what I can do, मैं डायरेक्टली यहाँ पे डिस्ट्रक्चर कर सकता हूँ, जिसमें const we have this ID, we have a body and then we are getting a title, so we have this current element, इस तरीके से। तो अब मुझे इसकी नीड नहीं पड़ेगी, ठीक है। इस एल आई के अंदर मैं चलूँगा। अब आप ध्यान से अगर देखोगे तो एल आई, ये आपका एक कंप्लीट एल आई, हाँ बाय द वे ये आपका एक एल आई है, पहला एल आई, जिसमें अगर आप देखोगे तो एक नंबर मिल रहा है and by the way by default मिल ही जाता है वो। दूसरा आपका ये जो पर्टिकुलर पोर्शन दिख रहा है ये आपका एक टाइटल है, ठीक है। एंड आई थिंक इसको मुझे जूम करना चाहिए था, हाँ ठीक है। सो आई गेस अब ये ज़्यादा सही है। So this is your title and this is your body and उसके बाद we have total two buttons, title, body and two button. Simple है, या तो आप एच वन लो, बट वो लेके भी क्या करेंगे, हेडिंग तो कुछ है नहीं यहाँ पे, तो दोनों को पैराग्राफ पैराग्राफ बटन बटन खत्म, बाकी तो सी एस एस ही है, ठीक है। So let's go over here paragraph and let's go with the title, paragraph, let's go with body, then we have a button, let's go with पहला आई गेस इट्स एडिट, दूसरा button I guess it's Not edit, it's a delete, कुछ ऐसा है, राइट। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, ध्यान से देखना, बस मैंने उतना किया एंड बूम गाइस सी, ये देखिए, जस्ट लुक एट दिस, हो गया ना मेरा काम, तो हो गया। मुझे मेरा जो डेटा था वो तो आ ही गया ना, ये देखो ना, ये देखो, पहला डेटा, दूसरा डेटा, तीसरा डेटा, चौथा डेटा, तो डेटा मुझे आ गया होगा। अब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, अब खाली मुझे सी एस एस यहाँ पे यूज़ करना है। So by the way guys, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा एंड दैट इज़ कि मेरे पास, ओके, मुझे देखना है कुछ class, all right, oh my god, कोई क्लास था ही नहीं बाय द वे। मुझे लगा बहुत सारे क्लासेस होंगे तो देखा कोई क्लास है ही नहीं, बट हाँ यहाँ पे मैंने वहाँ पे टाइटल करके लिखा हुआ था एंड यहाँ मैंने यहाँ पे आई गेस बॉडी कर देता हूँ, वहाँ पे मैंने पता नहीं न्यूज़ क्यों रखा हुआ है, बट मैंने बॉडी कर दिया, ठीक है, ऑल राइट। अब मुझे यहाँ पे app dot C S S पे चलना है एंड मेरे पास app dot C S S का ऑलरेडी कोड पड़ा हुआ है, तो ये सब कुछ मैंने, आ, खुद ही किया ये, ठीक है। सो आप देख सकते हो मैंने कुछ नहीं किया, एक बॉडी, एक सिंपल ये मैं ज़माने से करता आ रहा हूँ। फॉन्ट फैमिली मैंने अर्बनिस्ट लिए क्योंकि मेरे को सही लगा ये, and paragraph, anchor tag, L I input इस तरीके से। एंड मैं ये अभी इसलिए दिखा रहा हूँ, मेरे, मेरे को कमेंट आया था एटलीस्ट आप Source Code दिखा दो, हम पॉज कर लेंगे और खुद से लिख लेंगे, जो कि अच्छी बात है। तो दिस इज़ अ बटन, तो बटन तो आप अपनी मर्जी से जैसा हो बना सकते हो। दिस इज़ बटन, जब आप हवर करोगे ये हमारा होगा main section, width hundred percent height auto, and ये कोड से होगा ये कि सभी के सभी डेटा जो है एकदम सेंटर में आ जाएंगे। ये हमारा मेन है, हाँ? अगर आपको याद हो तो here we have a main section है, देखो मेन सेक्शन, उसके अंदर पोस्ट है जिसके अंदर हम हमारा सारा कोड कर रहे हैं। देन उसके बाद आ जाता है सेक्शन फॉर्म, जो कि अब तक हमने क्रिएट नहीं किए, जब हम क्रिएट करने जाएंगे तब ये बनाएंगे, बट फिलहाल आपको टेंशन नहीं लेना है। एंड रही बात सेक्शन पोस्ट, ये वाली इसकी बात हो रही है, देखो सेक्शन पोस्ट, ठीक है, देखो सो विड्थ नाइन्टी परसेंट दी है ताकि पूरा नहीं दी है। आ, हमारे जो ऑर्डर लिस्ट है, okay so it's a order list, मैंने यहाँ पे यूएल किया है तो इसको मैं ऑर्डर लिस्ट कर देता हूँ, ठीक है। डेट्स वाई आपको वन टू थ्री मिल रहा था वहाँ पे। आ, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो, मैंने ग्रिड लिया और वो जो तीन डब्बों मुझे मिल रहे हैं, मुझे जो ये तीन डब्बा मिल रहा है क्यों मिल रहा है, because of this code grid template columns. And by the way अगर आपको थोड़ा सा ये ऊपर से जा रहा है, डोंट वरी, ये होता है, सबके साथ होता है, बट, uh, मैं हूँ ना, देखो ना यहाँ पे आप देख सकते हो सी एस एस ग्यारह घंटे का पूरा खतरा है एंड पूरा एक वेबसाइट बनाया मैंने सिर्फ छः घंटे में। तो गाइस इनको जरूर चेकआउट कीजिएगा and at least, uh, flex box and then जो ग्रिड वाला पोर्शन आएगा उसको आप देख सकते हो, आपको मज़ा आ जाएगा। इससे बेटर कहीं नहीं मिलेगा, H T M L, C S S, JavaScript सब यहाँ पे ऑलरेडी है, ठीक है। एंड गैप दिया ताकि उनके बीच में गैप आ जाए। एल आई को मैंने कुछ इस तरीके से करके रखा हुआ है। बटन डिलीट रेड कलर चाहिए ना, बाकी सब तो ग्रीन है ऊपर, तो ये बटन डिलीट, इसलिए अगर आपको याद हो तो मैंने यहाँ पे क्लास बटन डिलीट रखा है। बाकी तो मैंने सिर्फ तीन ही तो क्लास यूज़ की, एक मेन सेक्शन, दूसरा सेक्शन पोस्ट, तीसरा बटन डिलीट। अब सिर्फ इतने से ही, और हार्डली क्या ही ये लिखा है मैंने हल्का से, ये तो मीडिया क्वेरी ताकि रिस्पॉन्स देखो ना, सिर्फ 130 ऑफ लाइन ऑफ कोड में आपका ये पूरा फुली रेस्पॉन्सिव भी बन के रेडी है एंड दिखने में भी इतना प्यारा और सुंदर लग रहा है। तो ये है ना कितना ऑसम वाली बात, ठीक है। तो अब मैं अगर यहाँ पे चलूँगा, रिफ्रेश करने से कुछ नहीं होगा क्योंकि ये अभी तक आपने ऐड नहीं किया है। तो मैं यहाँ पे चलूँगा const, what I will do, sorry मैं कॉन्स्ट क्यों लिख रहा हूँ, we need to import, right, import forward slash, एक सेकेंड ये हम कहाँ पे आ गए, forward slash post dot dot forward slash, या we have app dot C S S, ठीक है, इस तरीके से। सो इतना मैंने की एंड बूम गाइस, सी ये देखिए हो गया। आप देख रहे हो जस्ट उतना सा मैंने सी एस एस लिखते ही मेरा जो कोड था वैसे से कुछ ऐसा हो गया। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड ये सब हवर इफेक्ट हो रहा है बहुत प्यारे तरीके से, बहुत ऑसम तरीके से। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। Source code बिल्कुल फ्री है, आप ये मेरा Source code भी चेकआउट कर सकते हो। एंड कल हम देखेंगे कि अगर user Thapa read read edit या पोस्ट एडिट कुछ भी अगर मैं ऐड करता हूँ तो ये जो डेटा है वो कैसे ऐड हो रहा है, वो भी हमारे एपीआई के डेटा में। ये आपने देखा नहीं तो अपना भी नहीं, ओरिजिनल एपीआई के डेटा में कैसे ऐड हो रहा है ये, तो वो कल की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस ये, मतलब डबल डबल डेटा को लेके ऐड करवाना, ठीक है, तो मज़ा आ जाएगा आपको। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिएगा, कल की वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, पसंद आए तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन लाइक या डिसलाइक कुछ ना कुछ जरूर कीजिए, बस देख के चले मत जाओ आप गाइस, अच्छा नहीं लगता मुझे। फिर कमेंट कीजिए कैसा लगा आपको, अच्छा लगा तो एटलीस्ट वाओ ऑसम, अरे थैंक्स थापा भाई, थैंक्स थापा, कुछ भी आप लिख सकते हो, सर लिखने की नीड नहीं है। एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, next target 7 lakh subscriber, I know हम बहुत जल्द कर सकते हैं। सो या गाइस मिलता हूँ कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.